नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प विषय के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। हम लोग एक एग्रीकल्चर रिलेटेड टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। It is a topic related to agriculture insurance. आप यहाँ पे हेडिंग देख सकते हो, what is the BEED model of crop insurance which is prominent in Maharashtra. अब ये बीड क्या है? देखिए, बीड महाराष्ट्र का एक डिस्ट्रिक्ट है जहां पे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की इंप्लीमेंटेशन थोड़ी सी ट्वीक करके की जा रही है। तो हम लोग यहां पे देखेंगे how BEED model is an improvement over the in general प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो पूरे देश में इंप्लीमेंट की जा रही है। तो this becomes a very very important discussion from the perspective of administrative efficiency. ये आपके लिए एक उदाहरण बनेगा exam पॉइंट ऑफ व्यू से कि एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी कैसे ला, लाई जा सकती है, financial accountability, financial prudence, financial propriety किस तरह बढ़ाई जा सकती है। सो, आपको इसके ऊपर काफी अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी। So stay tuned with me. I am your friend Rahul Saigaonkar. अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID at the rate Rahul Sai triple two. और अगर आप UPSC Civil Services Examination की तैयारी कर रहे हैं तो this is a very very important topic for you. आपको प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की इंफॉर्मेशन मिलेगी यहाँ पे। फ्रॉम इंटरव्यू पर्सपेक्टिव आपको एक सिंपल सा सवाल पूछा जा सकता है कि पिछले पांच साल में, for the last five years the Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana is running, do you think it has been a success? Is it a success story और अ फेलियर और इट नीड्स इंप्रूवमेंट? और अगर आप UPSC कोर्सेज के लिए देख रहे हैं तो just go to the description of the video, you will find all the details regarding our courses. चलिए खबर के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हाल ही में महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर है Uddhav Thackeray, he met prime minister Narendra Modi and he requested prime minister to implement the BEED model state wise, यानी कि BEED model को पूरे महाराष्ट्र में एक्सपैंड करने की उन्होंने रिक्वेस्ट की। तो चलिए जानते हैं ये BEED model एग्जैक्टली है क्या। लेकिन इस BEED model को समझने से पहले आपको समझना पड़ेगा कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है क्या और बेसिकली वर्क कैसे करती है। देखिए, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2016 से लागू है, इट्स इंप्लीमेंटिंग। अब हम जानते हैं कि इंडियन एग्रीकल्चर काफी वल्नरेबल है। अब वल्नरेबल क्यों है? देखिए, रेनफेड एग्रीकल्चर होता है। पहले जब भी हम लोग बीज बोते हैं, बीज बोने के बाद हम रिक्वेस्ट करते हैं कि बारिश आ जाए, पानी चाहिए, इरिगेशन फैसिलिटी नहीं है तो हम लोग रेन के ऊपर रिलाई करते हैं। अगर रेन आई उसके बाद हम लोग कहते हैं कि ज्यादा बारिश ना हो, अतिवृष्टि हो गई तो और भी प्रॉब्लम है। इसके अलावा डिजास्टर्स तो इंडिया में काफी होते हैं। देखिए, there is cyclone, there is flood, there is drought, there are so many disasters. अब इसकी वजह से किसको खतरा है? किसानों को बहुत खतरा है। अब देखिए, इसीलिए इंश्योर करने के लिए किसानों की इनकम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लाई, लाई गई थी। आप जानते हैं कि इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट कैसे वर्क होता है कि यू पे अ प्रीमियम, आप प्रीमियम पे करोगे तो इंश्योरेंस कंपनी अगर कुछ नुकसान हो जाएगा तो आपको कॉम्पेंसेशन दे देगी, right? That is the basic concept. अब चलिए जानते हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की कुछ डिटेल्स। अभी इतनी अट्रैक्टिव स्कीम क्यों बनी है? देखिए, प्रीमियम काफी पे कम करना होता है फार्मर्स को, किसानों को केवल 2% प्रीमियम पे करना है फॉर खरीफ क्रॉप्स, 1.5% फॉर रबी क्रॉप्स। इस चीज को याद रखिएगा फ्रॉम exam पर्सपेक्टिव, और 5% फॉर कमर्शियल क्रॉप्स। और compensation is very very easy क्योंकि government is involve, low premium है, फुल इंश्योर्ड अमाउंट मिल जाती है, एग्रीकल्चर रिम्यूनरेटिव बन गया है डिसेंट इनफ, राइट। और अगर हम लोग बात करें इस स्कीम की, जैसे कि मैंने आपको बताया 2016 से ये इंप्लीमेंट, इंप्लीमेंटेबल है और प्रीमियम काफी लो है, केंद्र सरकार भी इन्वॉल्व है, राज्य सरकार भी इन्वॉल्व है, दोनों सरकारें प्रीमियम भरती है। यानी कि अगर देखिए 100 रुपए का प्रीमियम है, उसमें से 2 रुपए फार्मर्स भर रहे हैं and 98 rupees is being paid by the government, state government and central government. अब मैं आपको उदाहरण के तौर पे समझाता हूं। देखिए, हाल ही में मैंने बाइक का इंश्योरेंस लिया और मैंने एक साल का अप्रोक्सीमेटली 1300 रुपए का इंश्योरेंस लिया, बाइक का insurance. And we do know how insurance works, यानी कि अगर मैंने इंश्योरेंस लिया है तो जो इंश्योरेंस कंपनी रहेगी नाउ दैट इज लायबल, यानी कि अगर बाइक को कुछ हो गया, बाइक का एक्सीडेंट हो गया, थर्ड पार्टी इंश्योरेंस हो गई, जिसको एक्सीडेंट हुआ है उसको भी कॉम्पेंसेशन मिलेगा। लेकिन do I take that compensation every year? हर साल तो कॉम्पेंसेशन लेने की जरूरत नहीं, जिस किसी साल भी if there is an accident, if there is a mishap, then this particular amount will lead to some compensation. अब उदाहरण के तौर पे मेरी बाइक का इंश्योरेंस है 1300 रुपए के लिए अप्रोक्सीमेटली पचास साठ हजार रुपए का इंश्योरेंस क्लेम कर सकते हैं, यानी कि कॉम्पेंसेशन क्लेम कर सकते हैं। अब फसल पे भी वही कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है। देखिए, फसल में 1300 रुपए के प्रीमियम के ऊपर 45,000 रुपए का जो एक हेक्टेयर का लैंड है सोयाबीन का, उसके लिए हम लोग इंश्योर कर सकते हैं। अब ये 1300 रुपए की अगर बात की जाए तो इसमें मेजॉरिटी जो प्रीमियम पे किया जाएगा केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा, राइट। अब इसको इंप्लीमेंट कौन करेगा, ये बहुत जरूरी चीज है। देखिए, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की वेबसाइट पे अगर आप जाओगे तो आपको पता चलेगा इंश्योरेंस पे कौन करता है। अब इंश्योरेंस पे कौन करता है, एक एम्पैनल्ड जनरल इंश्योरेंस कंपनी की लिस्ट पड़ी हुई है। अब इसको एम्पैनल कौन करता है, इसको एम्पैनल करते हैं कंसर्न स्टेट गवर्नमेंट। कैसे? देखिए, सिंपल चीज है, टेंडर फ्लोट कर देंगे कि कौन सी कंपनी इंटरेस्टेड है, समझ लीजिए बीड में या फिर किसी और जिले में भी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना इंप्लीमेंट कराने के लिए, तो उनके टेंडर, उनके बिड के ऊपर उनको वहां पे इंप्लीमेंट, इंप्लीमेंटिंग एजेंसी बना दिया जाता है। और यहां पे आपको याद रखना है, प्राइवेट कंपनीज भी इन्वॉल्व है और गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनीज भी इन्वॉल्व है, राइट। तो इस तरह का कॉन्सेप्ट है। I hope now it is very clear कि इंश्योरेंस कॉन्सेप्ट कैसे वर्क होता है। अब यहाँ पे एक बहुत जरूरी पॉइंटर है exam के पर्सपेक्टिव से, आपको याद रखना है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में अगर इसके ऊपर एक स्टेटमेंट आएगा, it is compulsory for loanee farmers, यानी कि जिस किसान ने लोन लिया है उनको कंपलसरीली प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में प्रीमियम, प्रीमियम पे करना होता है। आपको ये चीज याद रखनी है। चलिए, अब इस बैकग्राउंड के साथ बात करते हैं कि महाराष्ट्र में क्या हुआ। I hope you understand प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना नाउ। अब महाराष्ट्र में क्या हुआ, देखिए पिछले पांच सालों में अगर हम लोग प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की बात करें तो कितना प्रीमियम कलेक्ट हुआ है और कितना इंश्योरेंस कंपनीज ने पे किया है। देखिए अगर हम लोग 2016-17 की बात करें, अप्रोक्सीमेटली 4000 करोड़ रुपए का प्रीमियम पे किया गया। और आपको याद रखना है इसमें से मेजॉरिटी प्रीमियम पे करता है महाराष्ट्र सरकार और केंद्र सरकार। फार्मर्स को बहुत ही कम प्रीमियम पे करना है। अब उसी साल अगर हम लोग बात करें क्लेम्स कितनी हुई है, क्लेम्स हुई है अप्रोक्सीमेटली मैं कह सकता हूं 2000 करोड़, यानी कि 2000 करोड़ का फायदा है। What is the profit for the companies, insurance companies? Double the profit, यानी कि प्रीमियम जितना मिला है उसका आधा ही क्लेम्स उन्होंने दिया हुआ है। लेकिन अगर आप देखिए 2018-19 रिस्क तो इन्वॉल्व है ही, इंश्योरेंस कंपनी मतलब रिस्क इन्वॉल्व है ही। आप कम प्रीमियम लेते हो, अगर कोई कंपेंसेशन ले रहा है तो आपको बहुत हाई अमाउंट पे करनी है, राइट, रिस्क इन्वॉल्व है। आप यहां पे देख सकते हो 2018 2019 स्पेसिफिकली 2019 में 4925 करोड़ का प्रीमियम लिया था, लेकिन 5500 करोड़ रुपए पे किए थे एज कॉम्पेंसेशन, क्योंकि it was an year where the harvest was lost. लेकिन अगर हम लोग दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस, बीस इक्कीस की बात करें, खरीफ का केवल ये है 5800 प्रीमियम पे किया गया था, लेकिन क्लेम किया गया ओनली 823 करोड़। सो इससे एक चीज पता चल रही है कि इंश्योरेंस प्रीमियम काफी ज्यादा पे हो रहा है और जो कॉम्पेंसेशन है it is a little erratic. In general अगर हम लोग बात करें कॉम्पेंसेशन कम ही होता है। अब देखिए बीड के बारे में बात करते हैं। अब बीड में क्या हुआ, Beed is a very curious case. देखिए बीड का लोकेशन है ये महाराष्ट्र के बीचों बीच आता है इन मराठवाड़ा रीजन, और Beed is a drought infested region, we know that it is drought prone region, और यहां पे किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। अब क्यों? देखिए जैसे ही सूखा पड़ता है तो इंश्योरेंस कंपनी अगर इंश्योर करके दे रही है क्रॉप तो उन्हें कॉम्पेंसेशन देना ही पड़ेगा। तो रिपीटेडली क्रॉप फेलियर होता है, repeatedly insurance companies have to pay out more and more money. अब ये इंश्योरेंस कंपनीज को पता है, private companies they know it, that is why nobody is bidding for Beed. अब देखिए स्टेट गवर्नमेंट को इतनी ज्यादा दिक्कत हुई, it, it was a difficult time for Maharashtra state to get bids for implementing the Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana in Beed during kharif season 2020। पिछले साल खरीफ की सीजन में ऑलमोस्ट एग्जैक्टली एक साल पहले किसी ने भी बिड नहीं किया बीड डिस्ट्रिक्ट के लिए, तो कौन इंप्लीमेंट करेगा? That was the big question, how this Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana would be implemented in Beed. So what the state government did कि यहां पे उन्होंने स्टेट रन जो इंडियन एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी है उसको उन्होंने इंप्लीमेंट कर, कराने लगा दिया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। अब यहां पे जो राज्य सरकार है उन्होंने कुछ गाइडलाइंस ट्वीक कर दी, थोड़ी सी गाइडलाइंस में बदलाव ला दी। अब क्या बदलाव लाए थे, देखिए नए गाइडलाइंस में यह कहा गया था जो सरकारी इंश्योरेंस कंपनी है वो 110% जो भी प्रीमियम लेंगे उसका डबल, डबल से थोड़ा सा ऊपर 110% कॉम्पेंसेशन पे करेंगे बट विथ कावियाट्स। अब what are these caveats? See, the first caveat is that, यानी कि समझ लीजिए कॉम्पेंसेशन अगर जो भी उन्होंने प्रीमियम लिया है उससे एक्सीड हुआ, यानी कि अगर समझिए 100 रुपए की उन्होंने प्रीमियम कलेक्ट की हुई है तो ये लोग पे अप्रोक्सीमेटली कितने करेंगे, 220 रुपए पे करने, लेकिन अगर इस वैल्यू के ऊपर एक्सीड हो जाएगा then it would be paid by the state government. In simplest terms I am explaining you, right. यानी कि अगर जो भी कॉम्पेंसेशन वाली अमाउंट फिक्स्ड है, डिसाइडेड है, उसके ऊपर चली गई तो राज्य सरकार पे करेगी। लेकिन अगर समझिए जितना उन्होंने प्रीमियम लिया है, अब उस प्रीमियम से भी लेस अगर कॉम्पेंसेशन जा रहा है तो 20% इंश्योरेंस कंपनी रख लेगी और बाकी सारा पैसा राज्य सरकार को वापस कर देगी, right. I hope you understand the concept here. यानी कि जो प्रॉफिट है इंश्योरेंस कंपनी का वो कम हो चुका है, केवल 20% वो लोग रख सकते हैं in a profitable year. That was the basic idea behind this BEED model. अब इसने क्या रिजल्ट दिया, देखिए इसके रिजल्ट क्या है। खरीफ सीजन पिछले साल 2020-21 के सीजन में बीड में कितना प्रीमियम कलेक्ट किया गया, 803 करोड़ रुपए का प्रीमियम कलेक्ट किया गया, और इसमें से फार्मर्स ने कितना दिया, 60 करोड़। अब मल्टीपल फार्मर्स है, lakhs together farmers paid small small amount of premium, it totally amounted to 60 crore. Total premium केंद्र सरकार का राज्य सरकार का मिलकर 803 करोड़ रुपए का प्रीमियम पे किया गया इंश्योरेंस कंपनीज को। अब इंश्योरेंस कंपनी देखिए खरीफ के क्लेम कितने हुए पिछले साल, केवल 8 करोड़ रुपीस। तो जो सरकारी जनरल इंश्योरेंस कंपनी थी उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने जो कॉस्ट थे यानी कि 20% जो कॉस्ट था उसको उन्होंने रख लिया, यानी कि 160 करोड़ उन्होंने रख लिया as a profit, as the charges, basically running charges, और बाकी 634 crore they transferred it back to the state government. So here the profit of the company is reduced. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसीलिए फाइनेंशियल प्रॉपर्टी आ गई, यानी कि जो पैसा पहले इंश्योरेंस कंपनी को जा रहा था, और मेजॉरिटी ईयर्स में ऐसा होता है। देखिए वन ऑफ ईयर्स में क्या होता है कि क्रॉप लॉसेस बहुत ज्यादा होती है, कॉम्पेंसेशन बहुत ज्यादा पे करना पड़ता है। लेकिन इन जनरल अगर हम लोग बात करें, why chief minister Uddhav Thackeray is requesting to expand this in entire Maharashtra state is because जो क्लेम्स टू प्रीमियम रेशियो होता है वो हर बार लो होता है in majority of the years. जो प्रीमियम पे कर रहा है कंपनी को टोटली उससे काफी लो होता है। अब BEED model में क्या होता है, profit of the company is expected to reduce, यानी कि लिमिटेड है। अगर कॉम्पेंसेशन उन्होंने लो पे किया है तो 20% आपके चार्जेस रखोगे और बाकी पैसा आप सरकार को वापस दे दोगे। इसका मतलब क्या है कि सरकार को पैसा वापस आएगा और इस पैसे को वो लोग अगले साल प्रधानमंत्री फसल बीमा में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर किसी और डेवलपमेंट वर्क में इस्तेमाल कर सकते हैं। That's how they are bringing financial propriety, financial prudence. अब इस पूरे डिस्कशन में आपको याद रखना है कि जो BEED model है, इस BEED model में पर से किसान को डायरेक्टली फायदा नहीं है, यानी कि किसान अभी भी अपना 1.5% या फिर 2% प्रीमियम भर ही रहा है।
लेकिन यहाँ पे सरकार को, के स्पेशली राज्य सरकार को बहुत ज्यादा फायदा है। आपने देखा कि खरीफ सीजन में 634 करोड़ रुपए वापस आ गए राज्य सरकार को। इसीलिए the chief minister of Maharashtra is requesting to expand it all over the state. अब सवाल ये उठता है, should it be expanded or not? Now this depends on the central government और सेंट्रल गवर्नमेंट की गाइडलाइंस जो रहेगी, क्योंकि it's a centrally sponsored scheme, यानी कि केंद्र सरकार राज्य सरकार मिलकर इसको इंप्लीमेंट करेगी। लेकिन सवाल जरूर रह जाते हैं कि अभी इस साल काफी अच्छा हुआ है, it's very decent, but again questions remain, जो पैसा बचा है वो कहां जाएगा, उसको किस तरह इस्तेमाल किया जाएगा। अगर एक्सपैंड करेंगे भी, क्योंकि we can not expect that it will be done this kharif, क्योंकि this kharif season is already started, probably from this rabi season 2021-22 के रबी सीजन जब आएगा नवंबर दिसंबर में, तब यहाँ ये इंप्लीमेंट या फिर एक्सपैंड किया जा सकता है। लेकिन क्लियर कट गाइडलाइंस के साथ इसको इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। यानी कि जो पैसा अभी जो 634 करोड़ रुपए आया है सरकार को, वो कहां जाएगा, उसको किस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा, उसकी काफी ज्यादा जानकारी होनी चाहिए। Because when we are talking about financial prudence, we need to talk about the money which has come back. जो पैसा वापस आया है उसको किस तरह से यूटिलाइज किया जाएगा सरकार द्वारा, वो भी पॉलिसी क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद ही एक्सपेंशन की बातें हो सकती। That is it right now from my side on this part of discussion. I hope this was interesting for you. Thank you for watching. जय हिंद।